हाई मिसरी, अपने चैनल स्रेडी फूर्स में आपका स्वागत कहती हूँ आद मेरे याँ बारिस बहुत चादे हो रही है आप क्या में हो रही है क्या? कमेंट करके ज़रूर बताईएगा तो बारिस में सबसे पहले किस जिस की आदाती है? पकॉडो की, है ना? तो चलिए हम चलते हैं अपने किचन बनाने पकॉडे देनी करते हैं मुझे बहुत काने का बने पकॉडे बनाने के लिए हमने ये 500 ग्राम आलू ले लिया है अब इसको हम रख देने उबलने के लिए इसको हमने अच्छे से धुल लिया था अब इसको हम रख दे रहें उबलने के लिए ये चार सिटी में उबल जाएगा जब तक ये उबल रायता तक हम दिखा दे रहे हैं कि इसमें डालने के लिए हमने एक कुछ सबजियां काटके रखी हूँ है इसमें अदरक है, प्याज है, हरी मिर्च है और हरा धनिया है आप इसमें लेसुन भी डाल सकते हैं मेरे घर में लोग लेसुन नहीं खाते हैं इसलिए मैं लेसुन नहीं डालती हूँ अब देखे मेरा यालू भी उबल गया है वे ठंडा भी हो गया है अब मैं इसे देख लेती हूँ कि छिल रहा है कि नहीं देखूं या यह देखे या असानी से इसका छिलका उतारा है और यह अच्छे से पक गया है अब मैं सारे आलों को छिल ले रही हूँ और छिलके इसी जो सबजें हमने काट रखी है आधा चमच्व नमक, आधा चमच अमचूर पाउडर, आधा चमच धनिया पाउडर और थोड़ा सा लाल मेश पाउडर, आप इन सब की पॉंटिटी बढ़ा खटा सकते हैं, अपने टेस्ट के अकार्डिन, अब इन सब को हम अच्छे से मिक्स करके एक डो तयार कर लेंगे, ये दिखे, ये ध्यान रखिएगा कि जब भी आप आलू उबालिये, तो उसमें ज़ अजवाइन, इसके लाओं इसमें हम और कुछ नहीं डालेंगे, अब आस पानी एड़ करके, लॉंस फ्री बैटर तयार करना है, यानि इसमें तुरह से गाठे ना पड़े, उस तरह से बैटर को तयार करना है, ये बैटर जब तयार हो जाए तो इसको लगभग 3-4 तरह से एक ही दिसाम फेटते रही है, अब इसमें देखिए, देखिए हमने गैस सूले पर रख दिया है तेल गरम होने के लिए, जब तक हमारा तेल गरम हो रहा है, तब तक जो हम आलू का डो है, इसके हम पेड़े तयार कर ले रहा है, यानि इसकी गोलियां तयार कर ले रहा है, अपने मनपसंद आकार में इसे बना सकते हैं आपको जैसा आकार पसंदो पकोडों का उस तरह से आप इसे बना कर सकते हैं और अक्सर करके बारिस के सीजन में तो इसका टेस्ट अलग ही आता है बहुत जादे अमेजिंग टेस्ट आता है यह देखिए हमारे सारे पेड़े तयार हो गया है अब हम एक एक पेड़े को लेंगे और बैटर में डूबोएंगे तेल भी हमारा अच्छे से गरम हो गया है इ यानिकी बेशन का जो में बैटर तैयार किया था उसमें हम इसको डूबो देंगे और अब इसे हम डाल देंगे पेल में इस तरह से और कुछ दिर बाद इसे हम पलट देंगे जब हम इसे पलट देंगे तब आज हम हलकी कर देंगे क्योंकि जब पकोड़े तलने का एक ट्रिक होता है अगर आपको पकोड़े करारे चाहिए तो आपको पलटने के पाद आज को हलकी कर देनी चाहिए तब आपके पकोड़े बहुत ज़्यादे करारे बनके और क्रिस्पी बनके तयार होते हैं बहुत ज़्यादे टेस्टी भी लगते हैं यह देखिए हमाय सारे पकोड़े तल गए हैं अब हम इसे सर्व करेंगे यह देखिए आप लोग भी अपने घर पे इसी तरह से पकोड़ों को बनाईए खाईए और हमाया चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सेयर करना न भूलें और इस बारिज के मौसम को एंजॉय करिए थैंक यू सो मच